हेलो फ्रेंज वेलकम तो यार यूट्यूब चैनल इंग्लिश फैमिली 87 अपनी एस वीडियो दे विच्छ आपा गल करांगे ऑक्सफोर्ड प्रैक्टिस ग्रैमर बाई जॉन इस्ट वूड और ओस दी एक्सरसाइज एडि ओ आपा करन जा रहे हैं 68 अठाट नंबर देखो एक्सरसाइज आपा करांगे इस वीडियो दे विच्छ आठाट नंबर एक्सरसाइज एस दे विच्छ आपने की करना है फॉर विद टू इन्फिनिटिव अपा फॉर्दा यूज करना है टू इन्फिनिटिव मतलोगे टू प्लस वर्ब दी फस्ट फ इन्फिनिटिव फॉर्दा यूज करो टू इन्फिनिटिव दे नाल हुण गया अपनों की कंडिशन देती है नाने दे सेकंड परसन एग्रीज विद वट दा फर्स्ट वन से जेड़ा सेकंड परसन है ओहो फस्ट परसन दे नाल सहमत है मतल जो कुछ भी पहले आदमी ने क economy हाँ जेड़ा दूसरा आदमी है ओह उसदे नाल सहमत हुंद है देखो एग्र यह पसन देविच गल कर रहे हैं ने को इस देविच फस्ट देविच एग्रवर अते लादां कर रहे हैं उस तरह फस्ट परसन है जो गल को काई दाए आ यह डा सेकंड बाडः है उसनाल सहमत हो तुसी ने कहने यूज करना है फॉर दा उसतो बाद टू प्लस वर दी फस्ट फॉर्म टू इंफिनेटिव फॉर दे नाल टू इंफिनेटिव हुन अपने बनावने देखो एक इस तरह ने जिनने भी यह संटैंस ने जिड़ा फस्ट बाला परसन है फस्ट परसन ओस दा सं था हुए गा कलिके स्थ हो संटैंस और लृऋ संतैंस नी रहा पहला पढ़ा संटैंस और यह सेकंड ौला इसदे विच पहला संटैंस इथे तक 2nd sentence पहला sentence 2nd sentence पहला sentence 2nd sentence अपने बनाउना किसे रहे हैं सब्सक्राप पहला पोरा structure बाद दे विचागी पहलापने subject दा यूजज करना है जिस तरह अपना हारी sentence ही होंदा है पहलाप subject दा यूजज करांगे ओस तो बाद प्लास helping verb um अबजेक्ट ब बचाए उबजेक्ट दोने और ऊबजेक्ट आपने अबजेक्ट होगा और ऊस्तों बाद रिभदी फ़स्ट पॉर्प फर्म अधे होका तू जोन्म इस्टे मेर्फ मतलों तो एनफीनेटां जोना बाद उस्तों बचकार एक उपनों यापनी पर है गया तो अब्जेक्ट आप एथे यूज करांगी उस्तों वाद रेस्ट पार्ट हुन देखो जिड़ा अपना फस्ट पार्ट है इस दा सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब में वर्ब ए में वर्ब तक फौर तो पहला पार्ट है एड़ा एपने लेना सेकन्स इंट्व ने इ उस्तों बाद अगला अब्जेक्ट टू इन्फिनेटिव प्लस रेस्ट पार्ट ओ सारा जिड़ा है अपना ओ अपने लेना है फिर्स्ट संटेंस जो मतलब के ए बारे संटेंस दे विच्छो ए बारे संटेंस जो हूं देखो बनाओने किस तरह ने अपना स्टार्ट कर दिया सब्तों पहला देखो डैनियल बोल रहे है एंड्रिव शुड् टेक इजी एंड्रिव नुकाएद है मतलब फोड़ा एज़ी लेना चाहींदा है कोई प्र आपने शुरू करना है इननने मैथ्यू कह रहा है मैथ्यू देखो शूरू इननने अपनों कीता है येस मैथ्यू देखे एग्री हो रहा है कहना हाँ येस यू आर राइट कहना हाँ बिलकुल तुसी मतलब राइट हूं सही हूं अप उसना एग्री होना है तो सब्तों बेला इट इनने सब्जेक्ट देता पनों इट उस्तों बाद हेल्पिंग वर्ब अपने सेकंड चोही ले यानnew इट वुड्द फी ट वुड्र बी ऊस्तों बाद जएकर कोई रेस्ट पार्ट फस्ट अपना सेकंड सक्टैंस है इस देविच इप्ट पहर मेन वर्ब तो बाद कोई है कोई चीज कई वर्ड है रेस्ट प़ार ऑगी मेन वर्ब आगे बैस्ट अ गया इस तरह जए उ यूज कर लिया उस्तों बाद आपने फॉर दा यूज करने है इत्थे आगया फ़ॉर होना अपने यूज करने है ऑबजेक्ट और ये करने है एह पुर्ट ऑब्जक्ट कीड़ा होगा याज तर आ वीच्य जो स्विजे क्ट हूगा में उप्र ले देसी पर आपेक्ट होगा श् overwhelming effect कियाक एंज्यू टर य्पर यनन्ट्रीय क्यूं घ्यो ने लिया हनुगा यूज करंगे एक लड़का ही ता ही यह जो ही नूँ जो आपका अब्जेक्ट दे तौरते लेके आमांगे ता ही दा बन जन्द है हिम ता इत्थे बनेंगा इट बुड वी बेस्ट फॉर हिम ए अब्जेक्ट आ गए क्योंकि एंड्रू सी ही ता ही दा हिम सारे दे विच इस तरहीं करना है उस्तों बाद टू प्लस वर्बदी फर्स्ट फॉर्म एसे दे विच्चों टू प्लस वर्बदी फर्स्ट फॉर्म ता इस दे विच मेन फॉर्म केड़ी है टेक ता इसनों कर दांगे टू टेक टू टेक उस्तों बाद एस संटैंस दे व इजी ता इस तरह एपना complete हो जेगा देखो अगला Trevor Trevor की बोर है और new computer should arrive soon सादा येड़ा केना नमा computer है जल्दी ही आजाना चाहिए देखो लाउरा भी देखो इस दिना मैं भी नहीं कर पा रही बेट मीं computer जल्दी आजे आई ता इनने subject देता आई उस तो बाद helping verb can't जेकर आपा चाहिए था इस जस्ट भी ना ले इस दे लिख सक देया I just can't I just can't जेकर सिर्फ can't लिखना है helping verb फिर भी चाल जेगा I can't इस तरह भी I just can't उस तो बाद main form मैं वर्ब दी form ओही अपा रहा मागे wait ये आगया इस तक उस तो बाद for the use करांगे for ओस तो बाद object हुण पहले दे विचे देखो अपा एस चों object लेके होने तब पहले एस sentence दे विचे जो subject है ओही अपने इदर object होईगा ता इस दे विच में subject की है और new computer computer है तो computer की चीज़ है एस दे लिए अपा यूज कर दे है इट हुण जो दो इट नूँँ अपा objective था आते लेके जामागे कोना क्योंकि यह सून है एक objective पार्ट नहीं है गा एक एडवर्ब है ता इसलिए सून दा यूज अपन नहीं करांगे सिर्फ to arrive तब का पाइस नूँ रखांगे अगे देखो रैचल सेकंड देविच रैचल की कह रही है मैथ्यू शुड नौट मैरी इमा जीड़ा मैथ्यू है मैथ्यू नूँ इमा दे नाल विया नहीं करवोना चाहिए दा इट वुड वी अ मिस्टेक कैने एक गलती होवेगी ताहिड़ा विकी है उस देना सहेमत है I think so too कैनी मैंनू भी ऐसे तरह ही लगद है उस्तों बाद सबजेक्ट सबजेक्ट की आएगा it it verb the form helping verb it would उस्तों बाद be it would be अगए जो भी है इमेन फॉर्म आगी जो बाकी बाच गया a mistake नाली आएगा इस सारा लिख दांगे it would be a mistake उस्तों बाद for it would be a mistake for हुना आएगा object ताप पहले दे विचे subject की है मैथ्यू मैथ्यू नुबया निकर वोना चाहिन दा इमा देना मैथ्यू मतलब के ही ता ही दा उद्र बंजेगा him for him उस्तों टू ब्लस वर दी फर्स्ट फॉर्म मैरी मेर फॉर्म टा टू मैरी टू मैरी ता अग्ये देखो object है थे इमा टू मैरी इमा क्योंकि अपा अक्सर प्रनावन ही यूज कर देया था इमा एक लड़की है शी ता शी दा इत्या जेगा हर यह अपना answer आगया अगला देखो last customer की कह रहा है advertisements should tell the truth यडिया advertisements ने उनना नुस चाहिया जड़ी उद्खाऊ उनी चाहीं दिया अचेज़ जया जड़ी हो हो important है ता मार्क कर याज एकरी किना मैं भी एक रीया किस चीज़ ना एक रिया किस चीज़ ना एक रिया अचाहि इपार्डेंट इपार्डेंट रहै हों कि मेर्भ हल्पिंग वर्भ और सुजक्त उस वर्फ पोर इपार इसे विच अमेंज़ एक Advertisement Advertisements उस्तों बाद आपा यूज करने है अबजेक्ट अपना टू प्लस वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म फॉर हो गया Advertisements अबजेक्ट हो गया टू प्लस वर्ब दी फर्स्ट फॉर्म टू की है अपना main वर्ब की है टेल ताजी का टू टेल टू टेल दर टू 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 ताइस तरह अपना complete हो जीगा देखो बिलकुल असान है जिस तरह पॉंड दित्ते होए निना ने blank छड़े ने incomplete ने जो second sentence वो पूरे करने ने तुसी subject, helping verb, main verb second sentence नो मूरे लेके होना है कहन दा मतलब second sentence पहला लिखना है उस तों बाद for दा यूज़ करना है for तों बाद object जो पहले sentence दे विचे उपरला जो बने होया है पहले sentence दे विचे जो subject होएगा ओही object होएगा मानलो जेकर हो एंड्रीव सी जिस्तरा एंड्रीव उस दा प्रनौन यूज़ करने है एंड्रीव दा प्रनौन होएगा he ता ही नो जो दो objective दी जगाते लेके जामांगे he दा him ता objective यूज़ करने होस्तों बाद एस मानलब पहले sentence दे विचे जो main verb होएगी उस दिना टू प्लस वर्ब दी first form उस तो अगे जेकर पहले sentence दे विचे कोई objective पार्ट है गया ता objective यूज़ रेस्ट पार्ट यूज़ अपके लिखदांगे जिसतरा अपने है बनाएने तो एस ही अपनी एस exercise दा पार्ट फर्स्ट आई होब के तो अनुचंगी तरह समझ आगया होगेगा एंड के next दे देखो हुण अपने एस दा fourth part यूज़ अपके करांगे second दे third part यूज़ नहीं करना fourth part यूज़ सिर्फ अपन first दे fourth part ही करांगे देखो fourth part दे विचे अपने की करना है for and off अपने चूज़ करना है कि अपने फॉर्दा यूज़ करना है या फिर off दा मतलगे after adjective adjective तो बाद या ता for the यूज़ होएगा या फिर off दा ओ अपने देखना है किस तरह करना है देखो सब तो पहले इनने अपने की situation देती है a Japanese company called Senko एक Japanese company है जिस दा नाम है Senko is going to open a new factory वो एक नवी फैक्टरी है यड़ी open करना जा रही है in a town in England England देख town देविचे write the sentences from the local newspaper एक local newspaper देविचे हो ओसनार सबंदी तो कुछ sentences ने ओ लिखो हुन देखो मैं पहला तो है बना रखे ने ताकि टाइम ना लगे क्योंकि बिल्कुल असान है इस देविच कोई बड़ी गाल नी मैं सिर्फ तो नों समझा देना कि किस तरह बने ने ओसे तरह तुसी बनाओं दे चले जाने देखो एप लो यो भी अपने बनाए ने इनना ने अपनू एक एक संतेंस है इडा उपर ला इस तरह देता है मतलब जिस तरह की मार्वल्स उस्तो बाद अपनू अपना अबजेक्ट देता है उस्तों बाद वर्बदी मेन फॉर्म देती है और उस्तों बाद पिछला इडा रेस्ट पार्ट आ गया किस तरहें इनना नुभी को लेकल जो दो आनू इऑ着 रखनेंदी द्यूरूत सिर्फ त्थ उस्सी premade बच्चयों जो इननने अपनू देता है सिर्फ एक चीज पहचान नहीं है इकता तुसी ने subjective दिकना उसने विच्छों के अड्जेक्टिव केड़ है हुन अड्जेक्टिव की हुन देने जो नौन ते प्रनावन दी विशेशता दस्देने और दूसरा उस दे विच्छों मेन फॉर्म देखनी है वर्बदी बैस और कुछ नहीं करना बाकी सब कुछे नहीं शुरुआत अपनू करके देती है उस तो बाद आपने बनाओ दे चले जाने हुन करना की है एस दे लिए तो अनू एक चीज़ जुरूर देखनी पहनी है जो अपनी अक्सवोर्ड दे अपर डी पार्ट है लेफ्ट सहर ते डी पार्ट है बिलकुल नीचे ओ थिक डबा बने हुए है और डबे दे व ऐबाद हमेशा फॉर्डा यूज़ ऩने फॉर्ड फॉर्ड रचल जर्च और अपर था यसे तरह पारबे नहीं हो देता है और फूर्ध लेखनब मान वいます ऑल पताफियाский प्ल सदुख देता हुए ताप कहां गे और पर फॉर्दाम ऑल्प चाहर उस तरहोस फूर्ध और उ faar, जीकर off आली है तब पकांगे intelligent off, तब तुसी हो सारा देख लेना है navigating for और crossed off जीरे for आली सेड़ ने adjective उन्हा नाद for ना फ़र दा उस करांगे और जीरे off आली सेड़ ने आलआ आफ दा उसकरांगे बाकी सारा तुसी as it बäs एक खत्म करकर जे बस एक उसी देखना है किस देनाल फॉर किस देनाल आफ और दूसरी चीज एक अर्मी है सिर्फ जड़ी मेन वर्ब है इस दे विच ओसनाल टू प्लस वर्ब दी फर्स्ट फर्म कर देना उसनों बाकी सारा सेम लिख देना है देखो इस तरह बनेगा स्ट्रक्चर सब्जेक्ट हेल्प इस दे विच एकर इस सारे अपनों अड्जेक्टिव देनाल जाता फॉर या आफ तुसी पहला हो तो देखो याद करो किस देनाल फॉर लगो किस देनाल आफ उसतों बाद अबजेक्ट इननाने खुद देते ही होएगा जिस तरह मार्बल्स अपना अड्जेक्टिव हो गय इस दे विच एडजेक्टिव हो गया एपना जिए इस तरह वाद रेस्ट पार्ट जो बाकी बच गया इस दे विच सम न्यू जॉब सेंको हेयर इस दे विच न्यू इंडस्ट्री इस तरह बाकी सारा मतल सेम उसे तरह जीगा देखो फरस्ट बने हैं देखो बिल्कुल असान है एक बना की समझे होगे इसने फरस्ट देविचे दिता है marvels फिर oblique the town have some new jobs सबतों बहुत देखो इनने अपनों शुरुआत दिती है it will it will उस बाद be इनने अपनों बना की दिता है it will be will देना ला helping वर बला गया भी तरह आ गया it will be a helping verb हो गया it will be उस्तों बाद marvels हुण आपा शुरुआत करती है थो बना नहीं marvels क्योंकि helping verb बना होना सुजेक्ट तो बाद helping verb फिर adjective तो शुरुआत होएगी it will be marvels हुण marvels अपने देखने है नीचे उस दब्बे देविच के फॉर आली सहड़ा या फिर आफ आली सहड़ा या फॉर आली सहड़ा है ता इसना फॉर ए marvels आ गया marvels उस देना लाता अपने फॉर उस्तुबाद दा टाउन दा टाउन सेम लिखता उस्तुबाद है वर्ब दी फॉर्म आगी ता टू हैव बाकी सारा सेम अगे देखो अगला ए वाला clever और लोकल कोंसल कलेवर उस दाद बलीख और लोकल कॉंसल उस दाद ब्रिंग सैंको हेर सबतों पहला इनने शुरुआत आप पहुंद दीती है इट वाज स्बजेक्ट देता हैल्पिग वर्ब देती सुजेक्ट हेल्पिंवर्ब उस द दाट अडजेक्टिव अपने लिखत अपने नीचे देखिया कि फोराली सेड या ओफाली सेड तो ओफाली सेड है तो ख्लेवर देना ओफ आ गया उसतो बाद और लोकल कांसल और लोकल कांसल फिर वर्बदी फॉर्म आगी में टू ब्रिंग उसतो बाद सेम इसनों कट के लिखता सिर्फ तुसी ने अड्जेक्ट दट आउ अट्रेक्ट निव इंडस्ती तषब तो बहला इनन ने इट पो इन घिट-खशया है उसतो बाद आप लिखत र डिफिकल्ट अओ दिफिकल्ट और अनि लाता ढ़ई एपड निज दीफिफिकल्ट फॉरर धिरॉकंपाय उस्तो बाद टवाद परहर दण I hope कि हुन तरह समझगे होंगे Second Very generous The council Give the land to Senko उस तवाद देखो It was इनने लिख्या हो है It was Subject होगया Helping verb उस तवाद Very generous Very generous हुन generous किदली सहड है Off generous देना लाता Off उस तवाद The council The council उस तवाद Give verb दी फौम है To give बाकी Same is नूँ आहाटा के भी चालो आगला third The company Agra हुन दाने The company मतलोग केड़ा Subject है नने अगई देता The company Agra Production Begin Soon तो सब तो भी लाएटा The company The company देना Is A helping verb आगया The company Is उस तवाद आगया अपना Adjective Agra Agra किसे साइड है For आली साइड Agra For उस तवाद Production Begin वरब दी फौम हागी To begin उस तवाद Soon क्योंकि यस दे विच्चे इनने अपनो बनाया हुए है अपने उसे तरह इसनो लिख देने सिर्फ करना किया है एक ता Adjective तो बाद For दा यूज करने है जा Off दा वो अपना देखने है For किनना Adjective देना होगा Off किनना किनना देना और उस तो बाद जित्थे वर्बदी form अपनो मिलूगी उसनो 2 प्लस वर्बदी First form कर देना बाकि किसे नो कुछ भी नहीं मतलो Adrudr करना किसे word नो सेम उसे तरह लिखी जाना है So इस तरह ऐसी अपनी exercise 68 बिल्कुल असान सी I hope के तो समझ आई होवेगी जे कर वीडियो चंगी लगी है तब वीडियो नो लाइक शेयर ते कमेंट जरूर करो और जे कर तुछी चैनल उपन नवे हो तब चैनल नो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नी पूलना So मिल दे आगली वीडियो लेके उनों तक देव इजाज़त Thank you so much